एक बार की बात है, जब एक खरगोश और एक कछुआ एक दौड़ में भाग लेने का निर्णय लिया। खरगोश बहुत ही तेज था, जबकि कछुआ धीमा और स्थिर था। दिन दोपहर का समय था और सभी जानवर दौड़ के लिए तैयार थे। ध्यान देते ही देखा तो खरगोश एकदम से आगे निकल गया। वह बहुत ही जल्दी आगे बढ़ गया, लेकिन ध्यान नहीं दिया कि कछुआ कहाँ है। खरगोश बार बार पीछे मुड़कर देख
रहा था, लेकिन वह कछुआ को देख नहीं पा रहा था। जब खरगोश ने पीछे देखा तो वह देखा कि कछुआ धीरे धीरे चल रहा था, लेकिन स्थिरता से। खरगोश ने सोचा, मैं तो इतना तेज हूं, मुझे कछुआ से तो अब भी जीतना ही है। उसने फिर तेजी से दौड़ना शुरू किया। वह लगातार दौड़ता रहा, लेकिन कछुआ ने धीरे धीरे अपना मुकाबला किया। धीरे धीरे कछुआ आगे बढ़ गया और फिर आखिरकार खरगोश को पीछे छोड़ दिया। खरगोश बहुत ही थक गया था, लेकिन कछुआ ने अभी तक धीरे धीरे ही दौड़ते रहे थे। अंत में कछुआ विजयी हुआ और खरगोश ने समझा कि स्थिरता और धीरज से काम लेना हमेशा बेहतर होता है।
इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जीत केवल तेज और अधिक बलवान की नहीं, बल्कि स्थिरता, संयम और धैर्य की भी होती है।